मित्रों, नमः संस्कृताय। संस्कृतगंगा ऑनलाइन क्लास के अंतर्गत आज हम लोग मनोविज्ञान के द्वितीय अध्याय की चर्चा करेंगे, जिस जो जिस टॉपिक का नाम है सीखने का अर्थ तथा सिद्धांत। मैं संस्कृतगंगा से गोपेश मिश्र आपको आज इस टॉपिक के बारे में संपूर्ण जानकारी देंगे। इसको हम दो भागों में रिकॉर्ड करेंगे। पहला है जो पूरा लेसन प्लान है हमारा, उसको आप पहले सुने। सीखने का अर्थ तथा सिद्धांत के अंतर्गत सब सर्वप्रथम हम पढ़ेंगे अधिगम यानी सीखने का अर्थ, उसको प्रभावित करने वाले कारक और अधिगम की प्रभावशाली विधियाँ। उसके उपरांत हम पढ़ेंगे अधिगम के नियम, जिसमें थॉर्नडाइक के सीखने के मुख्य नियम एवं अधिगम में उनका महत्व क्या है। साथ में हम पढ़ेंगे अधिगम के प्रमुख सिद्धांत तथा कक्षा शिक्षण में इनकी व्यवहारिक उपयोगिता। फिर हमारा जो पाठ्यक्रम है थॉर्नडाइक का प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत, प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत, पैवलोव का संबंध प्रक्रिया का सिद्धांत, स्किनर का क्रिया प्रसूत अधिगम सिद्धांत, कोहलर का सूझ या अंतर्दृष्टि का सिद्धांत, पियाजे का सिद्धांत, वायगोत्स्की का सिद्धांत, सीखने का वक्र, उसका अर्थ एवं प्रकार, सीखने में पठार का अर्थ और कारण एवं निराकरण। तो मित्रों, इस पूरी इस दूसरे टॉपिक को हम दो भागों में रिकॉर्ड करेंगे, दो भागों में आपको देखने को मिलेगा। आज हम प्रथम भाग की चर्चा करते हैं, जिसमें हम शुरू करते हैं अधिगम का अर्थ, उसको प्रभावित करने वाले कारक एवं अधिगम की प्रभावशाली विधियाँ। तो मित्रों, जो अधिगम है यानी लर्निंग प्रोसेस है, तो जो सीखने की प्रक्रिया है, इसका क्या मुख्य रूप से परिभाषा दिए हैं विभिन्न मनोवैज्ञानिकों ने, और अधिगम का मुख्य रूप से अर्थ क्या होता है, पहले इसको समझने की कोशिश करते हैं। अधिगम का मुख्य अर्थ है सीखना। सीखने का मतलब अधिगम अच्छी प्रकार से सीखना। व्यक्ति, प्रत्येक व्यक्ति या छात्र जो भी है, वो नित्य अपने जीवन में नए नए अनुभव एकत्र करता रहता है। वो नवीन अनुभव व्यक्ति के व्यवहार में वृद्धि तथा परिवर्तन करते हैं। जब भी कोई व्यक्ति किसी चीज़ को सीखता है तो वो उसके व्यवहार में परिलक्षित होता है, उसके व्यवहार में उसकी वृद्धि करता है। इसीलिए ये अनुभव, उनका उपयोग ही सीखना या अधिगम कहलाता है। <clears throat> तो सामान्य भाषा में हमने समझा कि अधिगम का शाब्दिक अर्थ क्या है। फिर उसके बाद कुछ मनोवैज्ञानिकों की परिभाषा हम देखते हैं, जिसमें काल्विन के अनुसार पूर्व निर्मित व्यवहारों में अनुभवों द्वारा हुए परिवर्तन को अधिगम कहते हैं। तो हमारे पूर्व निर्मित व्यवहार क्या हैं? जो हमने आज तक अपने जीवन में व्यवहार निर्मित किए हैं, जो हमारे आदतें हैं, उन्हीं को और अनुभव को के द्वारा जो हमारे जीवन में परिवर्तन होता है उसको हम अधिगम कहते हैं। ये काल्विन की भाषा में है। वुडवर्थ की भाषा में नवीन ज्ञान, नवीन प्रतिक्रियाओं को प्राप्त करने की प्रक्रिया ही अधिगम है।
नवीन ज्ञान, जब हम नवीन ज्ञान पाएंगे, जब नया कुछ सृजित करेंगे अपने जीवन में, कुछ नई चीज़ सीखेंगे, उसमें से नई नई प्रक्रियाएं हम प्रस्तुत करेंगे, तो उसी प्रक्रिया को हम कहते हैं अधिगम। यानी हमने सीखा और उसको अपने व्यवहार में इम्प्लीमेंट किया। ये वुडवर्थ की भाषा में है। क्रो और क्रो का कहना है, एक बड़े वैज्ञानिक हुए, मनोवैज्ञानिक हुए, क्रो व क्रो, ज्ञान और अभिवृत्ति की प्राप्ति ही अधिगम है। ज्ञान, ज्ञान यानी नॉलेज जिसको हम कहते हैं, और अभिवृत्ति किसी चीज़ को देखने की हमारी जो दृष्टि होती है, उचित दृष्टि जो होती है, उसकी यदि प्राप्ति हो जाए तो वही अधिगम है। तो क्रो और क्रो ने कहा कि जो भी ज्ञान हम प्राप्त करते हैं और किसी चीज़ को देखने की जो हमारी वृत्ति होती है, जो हमारी चेष्टा होती है, इसको हम जब प्राप्त करते हैं तो उसे हम अधिगम कहते हैं। <clears throat> Gets व अन्य के अनुसार प्रशिक्षण एवं अनुभव के द्वारा व्यवहार में होने वाले परिवर्तन को अधिगम कहते हैं। यानी यदि किसी ट्रेनिंग प्रोग्राम में या किसी एक्सपीरियंस के माध्यम से यदि हमारे व्यवहार में किसी प्रकार का भी परिवर्तन होता है तो उसको हम अधिगम कहते हैं, यानी उसको सीखने की प्रक्रिया कहते हैं। मित्रों, अगला है मार्गन एवं गिलीलैंड के अनुसार सीखना अनुभव के परिणाम स्वरूप प्राणी के व्यवहार में परिवर्तन, परिमार्जन है। सीखना जो है यानी जो अधिगम है हमारा, वो अनुभव के परिणाम स्वरूप प्राणी के व्यवहार में परिमार्जन है। व्यवहार में परिमार्जन क्यों? व्यवहार जो भी आज हम जब एक बालक होता है तो वो तमाम तरह की त्रुटि करता है, लेकिन जैसे जैसे उसे आहार, उसको व्यवहार पता चलता है कि हमें बड़ों के साथ कैसे उठना बैठना चाहिए, बड़ों के सामने कैसे बैठना चाहिए, तो उसके व्यवहार में धीरे धीरे परिवर्तन आता है, वो सामाजिक दृष्टिकोण से रहना सीखता है। इसीलिए मार्गन एवं गिलीलैंड ने कहा कि सीखना अनुभव के परिणाम स्वरूप प्राणी के व्यवहार में परिमार्जन है। परिमार्जन का मतलब कि उसके जीवन में जो भी व्यवहार था उसमें और अच्छे से उसका सृजन होना है, परिमार्जन होना है, स्वच्छ होना है, जो प्राणी द्वारा कुछ समय के लिए धारण किया जाता है। मित्रों, ये तो ही अधिगम की कुछ परिभाषा और अधिगम का अर्थ। अब अगला है अधिगम की कुछ हम विशेषताएं, क्योंकि हर चीज़ जो कुछ भी हमारे जीवन में घटित होता है उसका कुछ विशेषता होती है, कुछ उसके गुण होते हैं, कुछ उसके अवगुण होते हैं। तो निश्चित रूप से अधिगम के भी कुछ विशेषताएं होंगी। तो अधिगम की जो विशेषता है उसमें योकम एवं सिम्पसन के अनुसार सीखने की सामान्य प्रक्रिया जो होती है उसमें कुछ बिंदुओं पर हम चर्चा करेंगे, उन बिंदुओं को ध्यानपूर्वक समझना है। <clears throat> सीखने की प्रक्रिया आजीवन चलती है। जैसा हम सब जानते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति अपने मृत्यु काल तक अंतिम सांसें लेते वक्त भी कुछ ना कुछ सीखता है, अपने जीवन में कुछ अनुभव ग्रहण करता है। इसलिए यदि कोई पूछे कि आपके सीखने की प्रक्रिया कब तक चलती है, तो निश्चित रूप से उसका जवाब होगा आजीवन चलने वाली प्रक्रिया है। जो लर्निंग प्रोसेस है, जो सीखने की प्रक्रिया है, वो हमारे हाँ हाई स्कूल, इंटर, ग्रेजुएशन या फिर पीएचडी करने के बाद ख़त्म नहीं हो जाती। जब तक जीवन होता है तब तक हम कुछ ना कुछ सीखते हैं, चाहे छोटे से सीखें, चाहे बड़े से सीखें, चाहे अपने गुरु से सीखें, चाहे किसी परिस्थिति से सीखें, चाहे किसी अनुभव से सीखें, या किसी भी कारणवश यदि हम कोई चीज़ सीखते हैं तो वो हमारे हमारे जीवन भर चलने वाली प्रक्रिया है, यानी जीवन के प्रत्येक काल में हम कुछ नया सीखते हैं। इसलिए जो अधिगम की प्रक्रिया है वो हर वक्त चलती रहती है जीवन में। तो पहली विशेषता है सीखने की प्रक्रिया आजीवन चलती है। <clears throat> दूसरी, सीखना व्यवहार में परिवर्तन है। निश्चित रूप से यदि हम अपने जीवन में कुछ अधिगम करते हैं, कुछ सीखते हैं, जानते हैं, तो उससे हमारे व्यवहार में परिवर्तन होता है। इसलिए व्यवहार में यदि किसी के परिवर्तन हो रहा है, इसका मतलब उसने कहीं से अधिगम किया है, कहीं से सीखा है। यदि कोई बालक कल तक उद्दंड था, क्रोधी था, उन्मत्त था और आज वो एक अच्छा क्रोध नहीं करता है, करने वाला व्यक्ति हो गया, उसका आचरण अच्छा हो गया, it means कि उसने कहीं से कुछ ना कुछ अधिगम ग्रहण किया है। वो चाहे किसी के संसर्ग में रह के किया हो या किसी पुस्तक के माध्यम से किया हो या किसी भी माध्यम से, यदि उसके व्यवहार में परिवर्तन हो रहा है, इसका मतलब है कि उसने अधिगम किया है। <clears throat> सीखना नई परिस्थितियों से अनुकूलन है। सीखना नई परिस्थितियों से अनुकूलन बहुत महत्वपूर्ण बिंदु है। नई परिस्थितियों से अनुकूलन का मतलब है कि जो भी परिस्थिति हमारे जीवन में आती है उन परिस्थितियों के साथ हम सामंजस्य बैठा के चल सकें, ये हमारे अधिगम के अंतर्गत आता है। अधिगम हमें क्या सिखाता है कि हम हर परिस्थिति में, हर क्षण, हर वक्त जैसी भी परिस्थितियाँ परिस्थितियाँ हों, उन परिस्थितियों से अनुकूलन कर सकें, उनके साथ सामंजस्य बैठा सकें, उनके साथ चल सकें, यही है सीखना। सीखना नए पुराने अनुभवों का संगठन है। सीखना और क्या है, तो कहा कि सीखने की विशेषता है कि जो कुछ भी हमने अपने जीवन काल में आज तक सीखा वो हमारी पुराने ज्ञान और जो नए अनुभव हैं, इन दोनों अनुभवों को मिला देना ही लर्निंग प्रोसेस है। पता चला कि हमने कोई बात सीखी, कुछ नई बात सीख लिया, उनके बीच एक सामंजस्य बैठा लिया, इनके अनुभवों को संगठन कर दिया, ये प्रोसेस जो है वो अधिगम के अंतर्गत आती है। सीखना उद्देश्यपूर्ण होता है। निश्चित रूप से हम उसी चीज़ को सीखने के प्रति उत्प्रेरित होते हैं, तत्परता दिखाते हैं जिसका कुछ ना कुछ उद्देश्य होता है। हम पढ़ने के लिए क्यों सीखते हैं? क्योंकि हमें शिक्षक बनना है, हमें अधिकारी बनना है। सीखने का उद्देश्य होता है, जैसे हम ड्राइविंग सीखना चाहते हैं तो उसका उद्देश्य है कि हम गाड़ी चलाना सीख लें। हम मोबाइल चलाना सीखना चाहते हैं, क्यों? क्योंकि जिससे कि हम अपना खुद का मोबाइल ऑपरेट कर सकें। हम कोई भी चीज़ सीखते हैं, उसको जानने की इच्छा जाहिर करते हैं, तो उसका कुछ ना कुछ उद्देश्य निहित होता है उसमें। मित्रों, हम पढ़ रहे हैं क्यों? क्योंकि ये सीख करके हम दुनिया को ज्ञान देना चाहते हैं, तो इसके पीछे एक निहित उद्देश्य है कि हम शिक्षक बनना चाहते हैं। तो सीखना एक उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया है। सीखना वातावरण की देन है। मित्रों, वातावरण परिस्थितियाँ हमें बहुत कुछ सिखाती हैं। जिस इन्वायरमेंट में हम रहते हैं वो इन्वायरमेंट, वो माहौल, वो लोग हमको सिखाते हैं। किसी ने कहा है कि जिन पांच लोगों के बीच में आप रहते हैं उनका जो औसत <clears throat> जो औसत आदतें होती हैं वही आपकी आदतें होती हैं, वही आपका प्रतिमान बन जाता है। इसलिए सीखना वातावरण की देन है। आप जैसी परिस्थिति, जैसे माहौल में रहेंगे वैसे माहौल में आप सीख पाएंगे, वही माहौल सीखेंगे, वही प्रक्रियाएं सीखेंगे।
सीखना खोज करने की प्रक्रिया है। मित्रों, सीखना खोज करने की प्रक्रिया है, इसका मतलब कि हम जब कोई चीज़ सीखते हैं it means हमने कुछ नई चीज़ें जानी, खोजा उसको, खोजने की प्रक्रिया है। सीखने की प्रक्रिया जो है वो खोजने की प्रक्रिया है। तो जब हम कोई चीज़ खोजते हैं तो उसमें से निश्चित रूप से कुछ ना कुछ सीखते हैं। तो सीखने के दौरान हम कुछ ना कुछ नई चीज़ों का खोज करते हैं। सीखना सामाजिक व व्यक्तिगत then दोनों हैं। अब कोई कहे कि सीखना कैसा है, हम क्या व्यक्तिगत रूप से सीख सकते हैं, सामाजिक रूप से? तो निश्चित रूप से जो सीखने का यानी अधिगम की प्रक्रिया है वो सामाजिक भी है और व्यक्तिगत भी है। कभी-कभी हम अपने जीवन में व्यक्तिगत रूप से बहुत सारी चीज़ें सीखते हैं किताबों के माध्यम से, या अकेले में टीवी देखकर, रेडियो देखकर, या कुछ किसी अच्छी ऑडियो को सुनकर किसी के, तो ये हमारा व्यक्तिगत सीखना हुआ। सामाजिक, जब हम समाज में रहते हैं तो समाज में कैसे उठना है, कैसे बैठना है, कैसे व्यवहार करना करना है, कैसे खाना है, कैसे पीना है, ये जो हमारी समाज हमें सिखाता है कि किस लोगों किन लोगों के साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए, ये सामाजिक प्रक्रिया हो गई। इसलिए सीखना सामाजिक और व्यक्तिगत दोनों हम। सीखना विकास की प्रक्रिया है। मित्रों, जब भी कोई व्यक्ति कोई चीज़ सीखता है तो वो अपने जीवन में विकास करता है। निश्चित रूप से जब कोई व्यक्ति शिक्षित होता है तो उसके जीने का तरीका, उसके जीने की कला, उसको समस्याओं को देखने का नज़रिया, उसको सॉल्व करने का नज़रिया, सब कुछ बदल जाता है। यानी सीखना विकास की प्रक्रिया है। जब कुछ भी, जब कभी भी हम कुछ चीज़ सीखते हैं तो हमारे जीवन में एक नया परिवर्तन होता है, एक नए आयाम जुड़ते हैं। इसलिए सीखना जो प्रक्रिया है वो एक विकास की प्रक्रिया है। मित्रों, ये तो रही अधिगम की विशेषताएं। हम अगले बिंदु पर बात करेंगे अधिगम को प्रभावित करने वाले कारक। तो मित्रों, अधिगम को प्रभावित करने वाले कुछ मुख्य कारकों को हम आपके सामने रख रहे हैं। सीखने के लिए अनुकूल वातावरण। अधिगम को प्रभावित करने का आशय ये है कि सीखने की प्रक्रिया में जो भी परिस्थितियाँ या जो भी चीज़ें हमें उसके प्रति मोटिवेट करती हैं या उसके प्रति हमारे अंदर की इच्छाओं को जागृत करती है, तो चाहे उसको हमारे अच्छे के लिए करे, सीखने के लिए प्रेरित करे या सीखने के लिए ना प्रेरित करे, दोनों ही प्रभावित करने वाले कारक हैं। यानी अधिगम किस चीज़ से प्रभावित हो सकता है, किस प्रक्रिया में अधिगम ज़्यादा प्रभावी हो सकता है और किस प्रक्रिया में अधिगम अप्रभावी हो सकता है, दोनों ही कारकों की हम चर्चा करेंगे। तो अधिगम को प्रभावित करने वाले कारक के अंतर्गत <clears throat> सीखने के लिए अनुकूल वातावरण। मित्रों, प्रथम बिंदु है, यदि सीखने का वातावरण अनुकूल होगा, आप ऐसे लोगों, ऐसे स्कूल, ऐसे विद्यालय, ऐसे समाज, ऐसे परिवार में होंगे जहाँ पर सीखने पर फोकस किया जाता होगा, जहाँ पर हर व्यक्ति एक दूसरे को सीखने और सिखाने की प्रक्रिया में सम्मिलित होगा। इसीलिए हम विद्यालय जाते हैं क्योंकि वहाँ एक माहौल होता है, वहाँ सभी लोग एक किसी निश्चित उद्देश्य के लिए इकट्ठे होते हैं, तो सीखने के लिए अनुकूल वातावरण की आवश्यकता होती है। इसीलिए हम अपने घर पर, परिवार में, समाज में और सबसे महत्वपूर्ण कि हम अपने विद्यालय में सीखने इसलिए जाते हैं कि वहाँ पर हमारा एक अनुकूल वातावरण बनता है। तो सीखने के लिए अनुकूल वातावरण का होना बहुत आवश्यक है। यदि अनुकूल वातावरण नहीं है, वहाँ हमेशा लड़ाई झगड़ा होता है, ऐसे लोग बैठते हैं जो उद्दंड हैं, तो निश्चित रूप से हम सीखने की प्रक्रिया वहाँ नहीं कर सकते। इसलिए जिस विषय में जिसमें हमको महारत हासिल करना है, जिस कार्य को हमें सीखना है, जिसका अधिगम ग्रहण करना है, उसके लिए वहाँ अनुकूल परिस्थितियों का होना, अनुकूल वातावरण का होना अति महत्वपूर्ण है। दूसरा बिंदु है बालक का शारीरिक व मानसिक स्वास्थ्य। मित्रों, जैसा कि हम जानते हैं कि यदि व्यक्ति के स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मन का स्वस्थ मन का वास होता है, तो यदि हमारा शरीर ही स्वस्थ नहीं होगा तो हमारा मानसिक स्थिति स्वस्थ नहीं होगी। इसलिए बालक का शारीरिक व मानसिक स्वास्थ्य निश्चित रूप से उसके अधिगम में प्रभाव डालता है। यदि हम शारीरिक रूप से निरोगी रहें, मानसिक रूप से निरोगी रहें, हमें किसी प्रकार का कोई तनाव ना हो, किसी प्रकार का शारीरिक कष्ट ना हो, तो निश्चित रूप से हम उसका अधिगम अच्छे तरीके से कर पाएंगे। यदि एक बच्चा है जो शारीरिक रूप से हमेशा रोगी होता है, जिसके सर में हमेशा दर्द होता है, पेट में दर्द होता है, या किसी प्रकार के किसी रोग से ग्रसित है, तो निश्चित रूप से उसकी जो मानसिक स्थिति होगी वो भी अस्वस्थ होगी। और ऐसे में बालक का जो शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य है वो अच्छा ना होने की वजह से वो अधिगम की प्रक्रिया में पीछे रह जाएगा। इसलिए जो अधिगम को प्रभावित करने वाला कारक है, इसको भी एक महत्वपूर्ण फैक्टर, महत्वपूर्ण कारक के रूप में हम चिन्हित कर रहे हैं कि बालक का शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य अच्छा होना चाहिए यदि उसकी अधिगम प्रक्रिया को अच्छा करना है। सीखने की रुचिकर और उपयुक्त विधियाँ। मित्रों, कोई भी विषय वस्तु कितना भी अच्छा क्यों ना हो, यदि उसको सिखाने वाले व्यक्ति में ये गुण ना हो कि वो उस विषय वस्तु को रुचिकर ढंग से प्रस्तुत कर सके और उपयुक्त विधि द्वारा प्रस्तुत कर सके, तो निश्चित रूप से वो बोरिंग हो जाएगी। इसलिए सीखने की रुचिकर और उपयुक्त विधियाँ यदि हम प्रयोग नहीं कर रहे हैं, यदि हमको कोई चीज़ दिखानी है, पहाड़, पर्वत, नाले, नली, नदियाँ इत्यादि पढ़ाना है, तो हमें उनके फोटोग्राफ्स, उनको ऑडियो विजुअल एड्स के माध्यम से, उसके तस्वीरों के माध्यम से प्रस्तुत करके उसको पढ़ाना चाहिए, जिससे उसमें रुचि उत्पन्न हो सके। उस और उसके लिए जो भी उपयुक्त विधियाँ हों, प्रोजेक्टर हो और टेलीविज़न हो, या जो भी उपयुक्त विधियाँ हों, उसका हमको उपयोग करना चाहिए, जिससे कि हम उसको सीखने के प्रति रुचि पैदा कर सकें। निश्चित रूप से यदि हम उसमें रुचि पैदा करेंगे तो निश्चित रूप से वो बच्चा उसको सीखने के प्रति आगे आएगा और वो अधिक से अधिक अधिगम कर पाएगा। <clears throat> अध्यापक का ज्ञान, व्यवहार, व्यक्तित्व और कार्यकुशलता। मित्रों, अध्यापक जो होता है उसको हम सम्मान की दृष्टि से देखते हैं, मात्र इसलिए नहीं कि उसके पास ज्ञान है, बल्कि उसका व्यक्तित्व, उसका व्यवहार, उसके आचरण, ये सब कुछ मैटर करता है। जब एक छात्र कक्षा अध्यापन के अंतर्गत क्लासरूम में होता है तो अध्यापक का जो ज्ञान होगा, यदि अध्यापक का ज्ञान अच्छा ना हो तो निश्चित रूप से वो अपने विषय वस्तु रख नहीं पाएगा। तो ज्ञान का होना तो आवश्यक है, लेकिन उसके साथ साथ उसका व्यवहार, क्योंकि हम कैसे भविष्य कैसे भविष्य की कामना करते हैं वैसा हमारा व्यवहार होना चाहिए। कैसे बच्चे के व्यवहार की अपेक्षा करते हैं वैसा हमारा व्यवहार होना चाहिए। यदि हमारा व्यवहार अच्छा होगा, चूँकि बालक क्या है, कच्चा घड़ा है, वो आपसे व्यवहार से, आपके व्यक्तित्व से, आपके कार्य से, आपके कृतित्व से वो सीखने वाला है। तो निश्चित रूप से अध्यापक का ज्ञान का स्तर अच्छा हो, उसका व्यवहार अच्छा हो, उसका व्यक्तित्व और सम्मान और सामाजिक दृष्टि से उसकी जो मान सम्मान है वो अच्छा होना चाहिए, वो और वो कार्यकुशल होना चाहिए। जैसा टीचर होगा, जैसा अध्यापक होगा, वैसा ही उसका शिष्य होगा। तो निश्चित रूप से शिक्षण में महत्वपूर्ण बिंदु ये है कि वो जो शिक्षक है उसका ज्ञान का स्तर अच्छा हो, उसका व्यवहार अच्छा हो, उसका व्यक्तित्व अच्छा हो, वो कार्यकुशल हो। बालक की सीखने की इच्छा और पाठ्य सामग्री का स्वरूप। निश्चित रूप से यदि हम पाठ्य सामग्री इस आधार पर न निरूपित करें कि वो हमारे लिए रुचिकर हो, हमारे इच्छा के अनुरूप हो, पाठ्य सामग्री का स्वरूप इस तरह से हो कि उसको पहले सरल से कठिन की ओर ले जाया जाए, पहले उन बिंदुओं को चिन्हित किया जाए जो बिंदु बच्चा जानता है। तो पाठ्य सामग्री हम कुछ इस प्रकार से सम्मिलित, पाठ्य सामग्री का हमारा स्वरूप ऐसा होना चाहिए कि जिससे बालक बेसिक से लेकर, शुरुआती ज्ञान से लेकर के उसके उच्चतम ज्ञान तक पहुँच सके। बालक की सीखने की इच्छा। दूसरी बात कि हम ये जानें कि किस उम्र के बालक में क्या सीखने की इच्छा हो सकती है और किस उम्र में क्या चीज़ें पढ़ाई जा सकती हैं, तो निश्चित रूप से इन बिंदुओं को ध्यान रखकर ही हम विषय वस्तु तैयार करें तो ज़्यादा अच्छा अधिगम होगा। अभिप्रेरणा द्वारा सीखने को प्रोत्साहन। अभिप्रेरणा <clears throat> एक होता है प्रेरणा, एक होता है अभिप्रेरणा। अभिप्रेरणा अभि उपसर्ग पूर्वक प्रेरणा यानी मोटिवेशन। वो मोटिवेशन किसी से भी हो सकता है। ये हो सकता है किसी सफल व्यक्ति को देखकर हमें हमारे अंदर मोटिवेशन हो, किसी ऐसे व्यक्ति जो हमारे फील्ड में जिसमें हम जाना चाहते हैं उसको देखकर, उस सफल व्यक्ति को देखकर, या किसी कार्य के कार्य को देखकर, या किस, किसी घटना को देखकर हमारे अंदर अभिप्रेरणा हो सकती है। अभिप्रेरणा द्वारा सीखने को प्रोत्साहन यानी उस बच्चे को उसकी जो भी कारक उसको सीखने के प्रति प्रोत्साहित कर सकते हैं, उस कारक को उसके सामने रखना चाहिए, जिससे वो उस कार्य को सीखने के लिए हमेशा तत्पर रहे। बालकों की शारीरिक तथा मानसिक परिपक्वता, निश्चित रूप से एक शारीरिक स्थिति और एक मानसिक परिपक्वता, मैच्योरिटी लेवल देखना पड़ेगा कि हमें किस स्तर में क्या पढ़ाया जाना चाहिए। यदि उसका शारीरिक स्तर और मानसिक परिपक्वता नहीं है, वो मानसिक रूप से तैयार नहीं है, मानसिक परिपक्वता नहीं है, किन्हीं चीज़ों को समझने के लिए अभी उसका मानसिक रूप से वो तैयार नहीं है, ऐसे में यदि हम उसको उन चीज़ों की ट्रेनिंग देंगे, उस चीज़ों को सिखाएंगे तो निश्चित रूप से वो समझ नहीं पाएगा। इसलिए एक निश्चित उम्र के बाद ही, मानसिक मेंटल मैच्योरिटी होने के बाद ही, शारीरिक रूप से पूर्ण रूप से तैयार होने के बाद ही बालक को किसी विशेष शिक्षा की ओर ले जाना चाहिए जिससे कि वो अधिगम में प्रभावी हो सके। सीखने का समय, अभ्यास और उचित विश्राम। मित्रों, ये बहुत महत्वपूर्ण है सीखने का समय। पता चला हम शाम को गणित पढ़ा रहे हैं। अभ्यास और उचित विश्राम, सीखने का समय बहुत महत्वपूर्ण है। यदि हम अपने पूरे क्लासरूम प्रोग्राम में पाँच विषय चलाना चाहते हैं तो हमें सबसे सुबह वाली क्लास जो है ऐसे विषय को रखना चाहिए जो compare to other subject to थोड़ा सा कठिन हो, क्लिष्ट हो। क्योंकि सीखने का जो समय है ना, जैसे जैसे बालक का समय बीतता जाता है, सुबह आता है एकदम फ्रेश माइंड होता है, उसमें उसके सीखने और अधिगम करने की बहुत ज़्यादा प्रवृत्ति होती है, वो तैयार होता है पूर्ण रूप से, न्यूरॉन्स उसके एक्टिव होते हैं। लेकिन जैसे जैसे समय बीतता है, सेकंड हाफ में हम देखते हैं कि ज़्यादातर कला और म्यूजिक की क्लासेज होती हैं। क्यों? क्योंकि उसके पीछे ये कारण है, ये तर्क है, कभी विज्ञान की क्लास अंतिम क्लास नहीं हो सकती। क्यों? क्योंकि विज्ञान की चीज़ें समझने वाली हैं, गणित की चीज़ें समझने वाली हैं, थोड़ा क्लिष्ट हैं, इसलिए उनको सुबह पढ़ाया जाना चाहिए। ये नहीं कि शाम को अंतिम क्लास में हम गणित रखें। ऐसे में सीखने का समय बहुत महत्वपूर्ण है। यदि हम अंतिम क्लास में गणित रखेंगे तो निश्चित रूप से बच्चा उस समय मानसिक रूप से थका होगा, इसलिए सीखने का समय अति महत्वपूर्ण है। अभ्यास और उचित विश्राम, अभ्यास होना भी बहुत ज़रूरी है। यदि हम कोई चीज़ सीख लिए, उसको अपने जीवन में अभ्यास में नहीं लाए, उसको हम नित्य प्रति नहीं कर रहे हैं, अगर हम कोई प्रक्रिया सीख गए, उस प्रक्रिया को हम अभ्यास में नहीं ला रहे हैं, तो निश्चित रूप से वो भूल जाएगी। और उचित विश्राम, मान लीजिए किसी बालक का इतना <clears throat> अपना खुद का मापदंड है कि वो एक घंटे ही एक बार में बैठ सकता है, तो एक घंटे बाद पाँच मिनट का रेस्ट लेना चाहिए। तो यदि आप उचित विश्राम नहीं देंगे, दो लेक्चर बाद, तीन लेक्चर बाद बच्चे को पीने का समय नहीं देंगे, पानी पीने का, उसको रेस्ट लेने का समय नहीं देंगे, तो निश्चित रूप से वो मानसिक रूप से थक जाएगा और निश्चित रूप से जो व्यक्ति थका होगा शारीरिक या मानसिक रूप से वो अधिगम नहीं कर पाएगा। तो ये कुछ महत्वपूर्ण कारक की चर्चा हमने किया कि अधिगम को प्रभावित करने वाले कारक थे। अब आइए हम अगले बिंदु पर चलते हैं। ये तो रहे हमारे <clears throat> एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात बिंदुओं की हमने चर्चा की है जिसमें हमने अधिगम को प्रभावित करने वाले कारकों की चर्चा की। अब हमारा अगला बिंदु है कि सीखने के क्या क्या नियम हैं। कुछ सीखने के नियम के ऊपर हम चर्चा करेंगे, जिसमें थॉर्नडाइक के सीखने के मुख्य नियम एवं अधिगम में इनका महत्व बताएंगे। थॉर्नडाइक के अनुसार सीखने के नियम को दो भागों में बांटा जा सकता है। पहला मुख्य नियम, दूसरा गौण नियम। मुख्य नियम के अंतर्गत तीन चीज़ें हैं, तत्परता का नियम, अभ्यास का नियम और प्रभाव का नियम। मुख्यतः इनको तीन बिंदुओं के रूप में नहीं देखना चाहिए। हम ऐसे कह सकते हैं कि पहले हम एक एक बिंदु को समझते हैं। जो मुख्य नियम है उसमें तीन नियम हमको पढ़ने हैं, जैसा कि इसमें आपके पाठ्यक्रम में भी दिया गया है कि थॉर्नडाइक के सीखने के मुख्य नियम के बारे में पढ़ना है एवं अधिगम में उनका महत्व क्या है इसके बारे में भी जानना है। तो मित्रों, पहले हम पहले मुख्य नियम के बारे में जानते हैं। तीन मुख्य नियम है, तत्परता का नियम, अभ्यास का नियम और प्रभाव का नियम। तत्परता का नियम क्या कहता है?
हम किसी कार्य को सीखने के तत्पर हों, तैयार हों, तो उसे शीघ्र सीख लेते हैं। यानी हम उस कोई भी नया काम सीखने के लिए यदि हमारी तत्परता होगी, तैयारी होगी, उसको सीखने के प्रति हमारी मंशा होगी, तो हम उसको हर समय हर परिस्थिति में उसको सीखने के लिए तैयार रहेंगे। तत्परता में कार्य करने की इच्छा निहित होती है। तत्परता ध्यान केंद्रित करने में भी सहायता देती है। तो तत्परता तो तत्परता ये कहता है कि हम किसी कार्य को करने के लिए तत्पर होंगे तो उसको हम अच्छे से सीख पाएंगे, जल्दी सीख पाएंगे। दूसरा अभ्यास का नियम है, इसमें हम किसी कार्य का अभ्यास करते रहते हैं तो उसे सफलतापूर्वक करना सीख जाते हैं और उसमें कुशल हो जाते हैं। कुशल होने का मतलब क्या है कि किसी काम को एक बार हम कर रहे हैं तो उसमें उतना परफेक्शन नहीं आएगा, हंड्रेड परसेंट परफेक्शन नहीं आएगा, फिर करेंगे फिर उसमें परफेक्शन आएगा, फिर करेंगे फिर परफेक्शन आएगा। इसलिए अभ्यास का नियम कहता है कि किसी कार्य को हम जितनी बार प्रयास करेंगे, अभ्यास करेंगे, बार बार करेंगे, उतना जल्दी और अच्छे से सीख पाएंगे और उसमें कुशल हो पाएंगे। यदि हम सीखे हुए कार्य का अभ्यास नहीं करेंगे तो उसको भूल जाते हैं। जैसे आपने बाइक सीख लिया, पाँच दिन चलाकर बहुत अच्छे से सीख लिया, फिर उसके बाद आप दो महीना बाइक नहीं चलाए तो दो महीने बाद आप बाइक चलाएंगे तो उसको आप क्या करेंगे, उसमें भूल उत्पन्न होने के चांसेस होंगे। ब्रेक की जगह पे आप एक्सीलेटर ले लेंगे, एक्सीलेटर की जगह ब्रेक मार देंगे, तो निश्चित रूप से आप उसको भूल जाएंगे। इसी प्रकार से विद्या के साथ भी होता है। आपने कोई चीज़ बड़े प्रयास से सीखा, उसको आपने रिवाइज नहीं किया, उसका अभ्यास नहीं किया, चार छः महीने बाद आपने उसी प्रश्न को देखा तो आपको वो प्रश्न नहीं बनता। क्यों? क्योंकि उस पर प्रॉपर अभ्यास नहीं किया गया। इसलिए अभ्यास का नियम ये कहता है कि अभ्यास के द्वारा किसी चीज़ में कुशलता हासिल की जा सकती है, अभ्यास के द्वारा किसी चीज़ को सरलतापूर्वक सीखा जा सकता है। तीसरा, प्रभाव का नियम। क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति किसी न किसी प्रभाव की वजह से किसी चीज़ को किसी न किसी उद्देश्य की वजह से सीखना चाहता है। वो चाहता है कि हम कोई चीज़ सीख रहे हैं तो उसके पीछे कुछ न कुछ उसका परिणाम निहित होगा। जैसे हम ये क्लासेस क्यों देख रहे हैं, क्यों पढ़ रहे हैं, क्यों? क्योंकि मुझे शिक्षक बनना है। इसका एक परिणाम है, इसका एक प्रभाव है। और जब किसी चीज़ का परिणाम सामने होता है, उसका कुछ प्रभाव होता है, तो उसको हम ज़्यादा आसानी से और अच्छे से जल्दी सीख पाते हैं। तो इस नियम के अनुसार हम उस कार्य को सीखना चाहते हैं जिसका परिणाम हमारे लिए लाभदायक हो या जिससे हमें सुख और संतोष मिलता हो। जिस काम को करने में हमें कष्ट होता है उसको हम सीख सीखते नहीं हैं। क्यों? क्योंकि वो हमारे जीवन में यदि कोई चीज़ सीखने से हमारे जीवन में कष्ट उत्पन्न हो तो निश्चित रूप से उसके परिणाम को देखकर हम उसको नहीं सीखेंगे। इसलिए प्रभाव का नियम कहता है कि जिसमें हमें सुख हो, संतोष हो, जिसका कोई लाभ हो, उस कार्य को हम जल्दी सीखते हैं। तो ये थॉर्नडाइक के अधिगम के कुछ मुख्य नियम हैं, जिन तीन नियमों की हमने चर्चा किया। इसके कुछ गौण नियम भी हैं। गौण नियम के अंतर्गत आपको पढ़ना है बहुप्रक्रिया का नियम, मनोवृत्ति, आंशिक क्रिया, साहचर्य परिवर्तन और आत्मीकरण।
तो मित्रों, हम इन नियमों की भी चर्चा कर देते हैं, लेकिन मुख्य रूप से हमको मुख्य नियम की ही चर्चा करनी थी। तो बहुप्रतिक्रिया का नियम क्या कहता है कि जब हम कोई नया कार्य करना सीखते हैं तो हम उसके प्रति अनेक प्रतिक्रियाएं करते हैं या कई उपायों और विधियों का प्रयोग करके सफलता प्राप्त करते हैं। इसी को हम प्रयत्न और त्रुटि का जो सिद्धांत है इसी नियम पर आधारित है कि हम बहुत सारे प्रयास करके, बहुत सारी प्रक्रिया करके, बहुत सारे उपायों से कोई चीज़ सीखते हैं। तो ये होता है प्रयत्न और त्रुटि का सिद्धांत, जो हम आगे चर्चा करेंगे। थॉर्नडाइक के इस सिद्धांत को हमारी परीक्षा में मुख्य स्थान दिया गया है। उसके बाद मनोवृत्ति का नियम क्या कहता है कि जिस कार्य के प्रति हमारी जैसी अभिवृत्ति या मनोवृत्ति होती है, माने उसको देखने की हमारी जो अभिवृत्ति, हमारी विशेष इच्छा या फिर मनोवृत्ति, हमारे मन की जो जो दृष्टि होती है, हमारी अंतर्दृष्टि होती है, उसी अनुपात में हम उसको सीखते हैं। यदि हमारे हमारे अंदर उसको सीखने के लिए हमारी मनोवृत्ति अच्छी है, हमारी अभिवृत्ति अच्छी है, तो हम उसको ज़्यादा अच्छे से सीख पाएंगे। यदि हमारी मानसिक रूप से हम नहीं तैयार हैं या शारीरिक रूप से नहीं तैयार हैं तो निश्चित रूप से उस कार्य को अच्छे से नहीं सीख पाएंगे और असफल होंगे। इसलिए हमारी असफलता के पीछे जो प्रमुख कारण होता है वो हमारी मनोवृत्ति का नियम वहाँ काम करता है। हम मनो मन से उस चीज़ की तैयारी नहीं करते। आंशिक क्रिया का नियम क्या कहता है कि किसी कार्य को छोटे छोटे भागों में विभाजित करने से कार्य सरल और सुविधाजनक बन जाता है। इन भागों को शीघ्रता और सुगमता से करके संपूर्ण कार्य को पूरा किया जाता है। शिक्षक को विषय वस्तु छोटे छोटे खंडों में विभाजित कर उसके बाद प्रस्तुत करना चाहिए, जिससे वो विषय वस्तु बच्चों को आसानी से समझ में आ जाए। और अगला नियम है आत्मीकरण का नियम। हम नवीन ज्ञान का आत्मीकरण कर अपने पूर्व ज्ञान का स्थायी अंग बना लेते हैं। इसलिए शिक्षक छात्र को कोई भी नई बात सिखाता है तब वह उसका पहले सीखी हुई बात से संबंध स्थापित कर देता है। तो हम ये टीचिंग मेथड्स में भी पढ़ेंगे कि जब भी शिक्षक अपनी विषय वस्तु को रखता है तो पहले उन विषय वस्तु के ऊपर चर्चा करता है जो विषय वस्तु बालक ऑलरेडी जानता है, पहले से जानता है। इससे क्या होता है कि उसकी रुचि पैदा हो जाती है, उसमें तारतम्यता पैदा हो जाती है, उसमें आत्मीयता जुड़ जाती है और जब आत्मीयता जुड़ जाती है, रुचि जुड़ जाती है, तो उस चीज़ को सीखने के प्रति उसकी इच्छा प्रबल हो जाती है। साहचर्य परिवर्तन का नियम कहता है कि पहले कभी भी की गई क्रिया को उसी समान दूसरी परिस्थिति में उसी प्रकार करना, ये साहचर्य परिवर्तन का नियम है। इसमें क्रिया का स्वरूप तो वही रहता है, परंतु परिस्थिति में परिवर्तन हो जाता है। यानी करना, क्रिया का स्वरूप जो काम करने का स्वरूप है वो वही रहेगा, किंतु परिस्थिति बदल जाएगी। पहले हम हो सकता है उसको किसी अन्य परिस्थिति में सीखे हों और अब हम किसी अन्य परिस्थिति में सीख रहे हैं, तो परिस्थितियां बदल सकती हैं, लेकिन क्रिया वही होगी, तो उसको हम कहते हैं साहचर्य परिवर्तन का नियम। मित्रों, ये हमने आज आपसे चर्चा किया कि वास्तव में सीखने के क्या-क्या नियम हैं।
अधिगम के सिद्धांत एवं शिक्षक के लिए इसका अनुप्रयोग के अंतर्गत हम लोग पहला नियम पढ़ेंगे, पहला सिद्धांत पढ़ेंगे, जिसे हम प्रयास एवं त्रुटि का सिद्धांत कहते हैं, या इसी को हम उद्दीपक प्रतिक्रिया सिद्धांत भी कहते हैं। इसी को हम अधिगम का बंध सिद्धांत कहते हैं। इसी को हम संबंधवाद का सिद्धांत कहते हैं। इस प्रयोग को भूखी बिल्ली पर किया गया और इसमें उद्दीपक के रूप में मछली का मांस रखा गया। इसको थॉर्नडाइक ने सन 1913 में, जो कि अमेरिका के मनोवैज्ञानिक हैं, द्वारा किया गया। वास्तव में इस पूरे प्रयोगों में जो हमारा प्रयास एवं त्रुटि का प्रयोग है, इसमें सीखने वाले व्यक्ति के सामने एक विशेष स्थिति का उद्दीपक रखा जाता है, जो उसे एक विशेष प्रकार की प्रतिक्रिया करने हेतु तो प्रेरित करता है। उद्दीपक मतलब स्टिमुलस, और उसकी जो प्रतिक्रिया ली जाती है उसको हम रिस्पांस कहते हैं। इसीलिए स्टिमुलस का एस और रिस्पांस का आर, इसीलिए इसको एस आर थ्योरी भी बोलते हैं, एस आर सिद्धांत भी कहते हैं। तो कई बार पूछा जाता है कि एस आर सिद्धांत के प्रतिपादक हैं, तो आपको बताना पड़ेगा थॉर्नडाइक। तो मित्रों, ये जो इस सीखने वाले व्यक्ति के सामने एक विशेष स्थिति या उद्दीपक, जिसको हम स्टिमुलस कहते हैं, इसको रखा जाता है, जो उसे एक विशेष प्रकार की प्रक्रिया यानी रिस्पांस करने हेतु प्रेरित करता है, जिससे उद्दीपक प्रक्रिया में संबंध यानी एस आर बांड स्थापित हो जाता है। परिणामतः भविष्य में वैसी ही स्थिति आने पर वह व्यक्ति वही प्रतिक्रिया करता है। इसको हम प्रयोग के माध्यम से समझते हैं, जिसको थॉर्नडाइक का प्रयोग कहा जाता है। थॉर्नडाइक ने एक बिल्ली के ऊपर प्रयोग किया, तो थॉर्नडाइक ने एक बिल्ली को पिंजरे के बाहर रखे पिंजरे में <clears throat> भूखी बिल्ली को पिंजरे के अंदर बंद कर दिया और बिल्ली पिंजरे के बाहर रखे मछली के टुकड़े को प्राप्त करने हेतु पिंजरे से बाहर आने का अनेक त्रुटिपूर्ण प्रयास करती है। त्रुटिपूर्ण प्रयास का मतलब कि इधर उधर से कूदती उछलती है और देखती है कि हम उस मांस के टुकड़े को पा जाएं, और अंततः वह पिंजरा खोलना सीख गई। कैसे कि एक बार जब कूदती है तो उसका पैर उस पिन पे पड़ता है जहाँ से वो पिंजरा खुल जाता है। इस पर बिल्ली प्रयास एवं त्रुटि के द्वारा मछली के टुकड़े को देख पा जाती है, जिससे उसकी प्रक्रिया यानी लीवर दबाकर दरवाज़ा खोलना सीख गई। इसी को प्रयत्न एवं त्रुटि का सिद्धांत कहते हैं। प्रयत्न और त्रुटि, प्रयत्न हो और उसमें त्रुटि हो, जरूरी नहीं कि एक बार में वो सीखे, दो बार में सीखे, चार बार में सीखे, लेकिन जब बार बार वैसी ही परिस्थितियां बनेंगी तो दोबारा भी बिल्ली उसी प्रकार से प्रक्रिया करेगी। तो थॉर्नडाइक ने इसे क्या, थॉर्नडाइक ने क्या इससे निष्कर्ष निकाला कि सीखना संबंध स्थापित करना है। संबंध स्थापित करने का कार्य मनुष्य का मस्तिष्क करता है। इस सिद्धांत का शिक्षा में महत्व क्या है ये भी हम समझ लेते हैं। तो यह सिद्धांत बड़े और मंद बुद्धि बालकों के लिए अत्यंत उपयोगी है। क्यों? बड़े और मंद बुद्धि बालकों के लिए हम किसी परिस्थिति का निर्माण कर देते हैं और उस परिस्थिति के निर्माण करने के बाद उसको परिस्थिति से निकलने का तरीका ढूंढने के लिए कहते हैं, तो बच्चा उस तरीकों को कई त्रुटिपूर्ण प्रयास करने के बाद एक बार उसमें सफल होता है और उसी को अपना फिर वो मार्गदर्शन मान लेता है, उसी को अपना रास्ता समझ लेता है। इस सिद्धांत से बच्चों में धैर्य एवं परिश्रम के गुणों का विकास होता है। धैर्य रखना सीखता है व्यक्ति कि जब भी हम किसी कार्य में असफल हो जाएं, किसी प्रयास में असफल हो जाएं, तो हमको फिर से प्रयास करना नहीं छोड़ना है और हमें हमेशा परिश्रम करते रहना है। अनुभवों का लाभ उठाने की क्षमता विकसित हो जाती है इसके माध्यम से। यानी हमने जो भी अपने जीवन में अनुभव प्राप्त किए, हमने जो अपने जीवन में गलतियां की, उस गलतियों से हम लाभ लेकर के वो गलती हम दोबारा जीवन में ना करें, तो अनुभवों का लाभ उठाने की क्षमता विकसित होती है। बालकों में परिश्रम के प्रति आशा का संचार रहता है। यह सिद्धांत समस्या समाधान करने में सहायक होती है। तो ये एक समस्या थी बिल्ली के सामने कि कैसे हम अपने उद्दीपक को पाएँ। उसने कई त्रुटिपूर्ण प्रयास किए और उसके बाद अंत में वो उस मांस के टुकड़े को पा जाती है। इसे हम इसी इसी नियम को हम कहते हैं प्रयत्न एवं त्रुटि का सिद्धांत, जिसको अन्य कई नामों से पुकारा गया। तो ये सवाल कई बार पूछा जाता है। जरूरी नहीं कि प्रयत्न एवं त्रुटि का सिद्धांत ही लिखा हो, कई बार उसमें पूछ लेता है एस आर थ्योरी किसने दिया। कई बार पूछ लिया जाता है कि उद्दीपक प्रक्रिया सिद्धांत किसका है, अधिगम का बंध सिद्धांत किसका है, संबंधवाद का सिद्धांत कितना किसका है, इसका प्रयोग किसके ऊपर किया गया और इसमें उद्दीपक के रूप में क्या प्रयोग किया गया। ऐसे कई सवाल बन सकते हैं। मित्रों, अब हम अगले टॉपिक पर चर्चा करते हैं जिसमें पावलोव का संबंध प्रक्रिया का सिद्धांत पढ़ना चाहते हैं। पावलोव का जो संबंध प्रक्रिया का सिद्धांत है इसको अन्य कई नामों से हम जानते हैं। जैसे इसको हम अनुकूलित अनुक्रिया का सिद्धांत भी कहते हैं, शास्त्रीय अनुबंध का सिद्धांत भी कहते हैं, प्रतिस्थापक का सिद्धांत भी कहते हैं। और इसका जो प्रयोग हुआ वो कुत्ते के ऊपर हुआ। और ये जो पा पावलोव थे, ये 1904 ईस्वी में इस प्रयोग को किए और ये रूस के रहने वाले थे। तो इनके ये जो प्रयोग हुआ, इस प्रयोग में इन्होंने क्या देखा, इसको समझते हैं। तो इस सिद्धांत के प्रतिपादक पावलोव ने पावलोव ने आ, कुत्ते पर प्रयोग किया। उसने कुत्ते को भोजन देने से पहले कुछ दिनों तक घंटी बजाई। उसके बाद उसने भोजन न देकर केवल घंटी बजाई। जब भी कुत्ते के मुंह से लार टपकने लगी, इसका कारण था कि कुत्ते ने घंटी बजने से सीख लिया कि उसे भोजन मिलेगा। और घंटी के प्रति कुत्ते की इस प्रतिक्रिया को पावलोव ने संबद्ध संबद्ध सहज क्रिया कहा। इस सिद्धांत का संबंध शरीर विज्ञान से है। इसे मानने वाले व्यवहारवादियों के अनुसार सीखना एक प्रकार से उत्तेजक और अनुक्रिया का संबंध है। इस प्रकार से सिखाने की प्रक्रिया को जहाँ अस्वाभाविक या कृत्रिम उत्तेजक स्वाभाविक यानी प्राकृतिक उत्तेजक का स्थान ग्रहण कर लेता है, वो अनुकूलित अनुक्रिया द्वारा सीखना कहा जाता है। इस सिद्धांत को इस प्रकार भी समझ सकते हैं कि जब हम उस कुत्ते को स्वाभाविक उत्तेजक यानी भोजन दे रहे थे, तब भी उसकी स्वाभाविक अनुक्रिया हो रही थी यानी लार निकल रहा था। जब उसको हम अस्वाभाविक उत्तेजक घंटी बजाना शुरू किए और स्वाभाविक उत्तेजक भोजन दे रहे हैं, तब भी उसकी स्वाभाविक अनुक्रिया हो रही है यानी लार निकलता है। और जब हम उसको अनुकूलित उत्तेजक घंटी यानी कृत्रिम उत्तेजक घंटी बजा रहे हैं, अस्वाभाविक उत्तेजक घंटी, तो वो उसका स्वाभाविक अनुक्रिया हो जाती है लार, यानी उसका स्वाभाविक अनुक्रिया अब भी लार है। यानी जब हम इसके लास्ट लाइन में हमने कहा कि अस्वाभाविक जब भी जहाँ भी अस्वाभाविक यानी कृत्रिम उत्तेजक जो होता है वो स्वाभाविक उत्तेजक का स्थान ग्रहण कर लेता है। यानी अब क्या हो गया, घंटी स्वाभाविक उत्तेजक हो गया। क्यों? क्योंकि अब घंटी बजने से उस कुत्ते के मुंह में लार आ जाता है। इसलिए इस प्रक्रिया को हम कहें कि जब भी अस्वाभाविक या उत्तेजक स्वाभाविक उत्तेजक का स्थान ग्रहण कर ले, अनुकूलित अनुक्रिया द्वारा सीखना कहा जाता है। इस सिद्धांत को हमने इस प्रकार से आपको समझा दिया। अब इसका शिक्षा में क्या महत्व है इसको भी हम समझ लेते हैं। यह सीखने की स्वाभाविक विधि है जो क्रियाशीलता द्वारा सीखने पर आधारित है। स्वाभाविक विधि यानी कोई कार्य हम प्रतिदिन किसी निश्चित समय पे यदि करते हैं तो निश्चित रूप से उस समय पे उस क्रिया से जो भी कुछ होता है उसी के बारे में हमारे हम अधिगम कर पाते हैं। यह सिद्धांत क्रिया की पुनरावृत्ति पर बल देता है। सिद्धांत क्रिया की पुनरावृत्ति पर बल देता है, यानी वही क्रिया बार बार पुनरावृत्ति होगी। इस सिद्धांत की सहायता से बालकों में अच्छे व्यवहार और उत्तम अनुशासन का निर्माण और बुरी आदतों को बदल सकते हैं। यह सिद्धांत भय संबंधी मानसिक रोगों और विपरीत संवेगों के निराकरण में सहायता देता है। इसके संबंधीकरण के सिद्धांत का प्रयोग भाषा सिखाने और अच्छी आदतें सिखाने में भी कर सकते हैं। तो ये महत्वपूर्ण बिंदु थे जिस पर हमने चर्चा किया। आज की चर्चा यहीं पे समाप्त करते हैं और अगली जो हमें सिद्धांत पढ़ने हैं, यानी इस स्किनर का क्रिया प्रशोध अधिगम सिद्धांत, कोहलर का सूझ या अंतर्दृष्टि का सिद्धांत, प्याजे का सिद्धांत, वाइगोत्स्की का सिद्धांत, सीखने का वक्र, उसका अर्थ एवं प्रकार, सीखने में पठार का अर्थ और कारण एवं निराकरण, इसकी चर्चा हम अगले वीडियो में करेंगे। धन्यवाद। नमः संस्कृताय।